गूट मॉर्णिंग एप्रिपन, स्रिक्स्थ क्लास, कैसे हैं आप सभी, I hope all are, very good, today is 11th of January 2022, और डे है Tuesday, तो हम पर रहे हैं exercise 12.3, 12.3 का 1st, 2nd, 3rd, 1st, 2nd and 3rd question जो भो हमने कर लिया था, आज हम करेंगे question number 4, 5, 6 and 7, total जब वो 4 question करेंगे, फिर जब वो 8, 9, 10, 11, 4 question और बचेंग उसको जो हम लोग कल करेंगे, उसके साथ हमारा जो chapter है और exercise 12.3 है, वो complete हो जाएगे, तो चलिए start करते है question number 4 से, यहाँ पर लिखा है cost of 5 kg of wheat is 30.50 rupees, जो यहाँ पर लिखा है, ऐसे यह वाला symbol, यह जो वो rupees का symbol है, मतलब 30 rupees, और यहाँ पर 50 लिखा है, आगे जो बैसे 50 नहीं पढ़ना है, इसको जब भी आप read करेंगे, तो 50 पढ़िए, ठीक है, decimal के बाद जो digit होता है, उनको अकेले अकेले read किये जाता है, जैसे मैं लिखूँ यहाँ पर 38.40, तो इसको जब वो 38.405 पढ़े, 405 ना पढ़े, 405 ऐसे पढ़े, ठीक ऐसे इसको read किये जाता है, तो इ रुपीज में, तो यह जो decimal के बाद लिखा है इसने, यह जो वो पैसे है, और यह जो decimal से पहले है, यह जो रुपीज है, तो 30 रुपीज, 50 पैसे आप बोज़कते हूँ, ठीक है, तो इसने बोला कि, what will be the cost of 8 kg of wheat, इसने बोला कि 8 kg की कि कितनी जो वो cost आईगी, अब इसने 5 kg का तो बता है, यहाँ पे, तो 8 kg का कितना होगा, वो आपने बताना है, next question है, what quantity of wheat can be purchased in 61 रुपीज, तो काफी अच्छा question है, कि इसने बोला कि 61 रुपीज में, आप जो वो कितनी kg wheat जो वो खरीज सकते हो, जो कितनी kg wheat जो वो पर्चेज कर सकते हो, तो सबसे पहले तो आप फिस question को समझे कि कैसे solve करना है, अब देखे, 8 kg of wheat की जो cost है, वो निकालनी है, तो सबसे पहले तो यहाँ से जो वो, एक kg का कितना cost आ रहा है, वो निकालना पड़ेगा, तो उसके बाद जब हमारे पास एक kg का निकल जाएगा, तो हम लोग जब जैसे एक kg का मालो 6 रुपी तो कुछ इस तरह से आपको जो, question को पहले, question की जो अपने दिमाग में जो एक image बनानी है, की question को कैसे solve किया जाए, तो चलिए, start करते हैं, इसका answer, देखे, सबसे पहले तो वही लिखें, जो भी दिया है, जैसे cost of 5 kg of wheat की दिन दिया 30.50 रुपीज, फिलिका cost of, मैंने वोला 1 kg का निकालना पड़ेगा, अब 1 kg का निकालना है, मैंने वोला कि 5 से 1 का जब भी निकालते हैं, या बड़े नमबर से चोटा नमबर जब भी निकालते हैं, तो divide करते हैं, अब इस नमबर को 5 से divide करना पड़ेगा, एक kg का निकल जाएगा, ठीक है, तो इसको divide करना है, तो आप या तो जो वो 30.50 को ऐसे भी डिवाइड कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसे भी डिवाइड कर सकते हैं, आपका अंसर आएगा, देखिए, इसको जो वो या काट करके भी डिवाइड कर सकते हैं, पर मुझे लगदा है कि आप जो वो यहाँ पे डिवाइड, जो वो य यहाँ पे 0 आ गया अब decimal है decimal को नीचे ना उतारिए decimal को कोशिंट में चिपका दीजिए देखे 6 के बाद decimal लगा लिया अब बैसे digit नीचे उताते जाए 5 है तो 6 तो यहाँ पे आ गया जीरो और जीरो जब नीचे आया तो यह तो छोटा है अब छोटा है तो जीरो से multiply करना गया तो 6.10 यह 6.1 भी आप सिंपल बुछ सकते हो लेकिन 6.10 आ रहा है तो 6.10 रूपीज जो वो cost है अब आप बताइए कि आपको यह वाला जो वो simple लग रहा है कि आप ऐसे करके simple लगेगा आप बताइएगा दूसरा जो method है वो आप ऐसे लिक्स करना है जैसे मैंने जो वो 30 को 5 से divide करना है तो आप 30 upon 5 लिक्स करना है पहले 30 upon numerator जिसको divide करना होता है वो numerator होता है जिस से divide करना है वो denominator होता है तो 30 upon 5 लिक्स करना है तो तो इसको डिवाइड करना है 5 से तो दिख लिए मैंने निविरेटर ओपर डिडामिडर नीचे अब इसको आपको काटना आना चाहिए अब देखिए यहांपर क्या किया है कि यहांपर इस डेसिमल के बाद 2 डिजिट है तो डेसिमल हटाना है तो नीचे जोब दो 0 लगे यह म multiply by 100 तो अब 500 आ जागा है आप फिर जो इसको ब्रेक करेंगे तो आ जाएगा 6.10 तो इससे अच्छा था कि आप से या 100 से या 200 से तो बेर इंपोर्टन टॉपिक है वो भी तो 6.10 आ गया है यहां पर तो इसके बाद कॉस्ट आफ 8 kg तो 8 kg का जैसे मालो एक kg का जो वो 5 रुपय है तो 2 kg का कितना हो जागा दो 5 हो जाएगा ठीक है वैसे ही जोगो यहां पर 1 kg का निकल रहा है एक kg का निकल रहा है 6.10 ठीक है डेसिमल में है कोई प्रॉब्लम नहीं है फिर 8 kg का निकलना है तो 8 से मल्टिप्लाय करिए इसको ठीक है अब यहां पर भी आपको जोगो देखना पड़ेगा कि कैसे आगे है ठीक है हम यहां पर 2 डीजिट है कोई प्रॉप कोई डिशित नहीं है कि आगे वाले में को गुछ डीजिन नहीं है लेकिन यहां पर दो डिज्ट है तो दो डिज्ट है एक दो 48.80 जो आपका अंसर आ जागा यह जो मैं कैल्कुलिएशन आपको बता रहा हूं कि कैसे करना है यह आपके फिर कॉपी पर साइड में होनी चाहिए ऐसे जो आपने लाइन लगानी है और दूसरी साइड जो कैलिक्रेशन कच्छी पैंसे से या पैंसे होनी चाहिए ठीक है इसने क्या पूचा था एक मिनट रुक जाईए इसने पूचा था यहां पर यस कि 60 रुपीज में कितनी हम लोग परचेश कर सकते हैं 60 रुपीज में कितनी परचेश कर सकते हैं अब जो बो यहां पर पता नहीं यहां पर क्या किया है इन्होंने डारेक्ट जो बो यहां पर इसका अंसर हो जाएगा देखिए जैसे इसको लिखने की ज़रूर तो नहीं है आपको बताए कि अब उपर निकाल दिया कि एक केजी वीट जो बो कितने का रहा है 6.10 का रहा है ठीक है अब इसने कितना पुछा था कि 61 में कितना आएगा तो 61 को जो बाप डिवाइड करिए 6.10 से आपका अंसर आ जाएगा ठीक है 61 को जो बो डिवाइड करना है 6.10 से अब डिवाइड कैसे करें तो 61 मैंने यहां पर लिख लि और 61 यहां पर आजाएगा 61, 61 से कट गया तो 1 आ रहा है उपर है और 1 के बाद जो 0 है तो 10 आ जाएगा ठीक है फिर से दिखेज़रा इसको जो आपने नहीं लिखना है ठीक है इसको मैं आपको सेंट भी नहीं करूँगा इसको आपने लिखना है आपने बोलना है आपकी 1 kg वी फिर फ्रॉम 61 फिर यह लाइन आप लिख सकते हैं ठीक है quantity of weight can be purchase कितनी purchase कर सकते हैं तो आपने जो वो 61 में पुछा था 61 को डिवाइट करना है आपने 6.10 से अब जो डैसिमल अगर रठा दें तो नीचे 100 आएगा यह जो 100 है वो जब वो डिवाइट हो रहा है तो उपर जो तो 10 आगे हैं ठीक है तो 10 is the answer तो 10 kg जो वो 61 6.1 सुरी 61 रूपीज में कितना आएगा 10 kg वीट जो वो हमें मिल जाएगा ठीक है तो ऐसे जो आपने करना था अचाहिए की question हुआ भी time काफी ज़्यादा हो गया question number 5 देखिए the temperature dropped 15 degree Celsius in the last 30 days तो यह वो रहाई की temperature जो डाउन हो 30 days में कितना 50 degree Celsius जो नीचे गिर गया है if the rate of temperature dropped remains the same यह वो रहाई की जो वो हर महिने जो ऐसे रह रहा है temperature ऐसे ड्रॉप होता रहा है 15 15 जो वो कम होता जा रहा है how many degree will the temperature dropped in the next 10 days तो इसने बुचा कि next 10 days में कितना कम हो जाएगा तो यह काफी अच्छा कोश ने लगा मुझे द drop हो रहा है कुछ भी मालने जी 15 degree तीक है अब जो वो यहां पे इसने बुचा है कि 10 दे में कितना होगा अब इसने कम पुचा 10 दे में next 10 दे में कितना degree जो वो temperature कम हो रहा है ठीक है 30 days में 15 degree temperature जो वो decrease हो या ड्रॉप हो ठीक है अब 10 दिनों का पुच रहा है अगर आगे पु जा हो जाएगा 5 15 होता है तो 5 आगे अंसर लेकिन इसको लिखेंगे कैसे वो जो आपको पताना चाहिए पहले लिखेंगे जो भी दिया है degree of temperature dropped in last 30 days 15 degree और फिर degree of temperature dropped in last 30 days ठीक है degree of temperature dropped last 30 days यह जो वो गलत लिखा है यहां पे ठीक है इसको आप ठीक करने last 30 days नहीं हो लास्ट 1 days या 1 days ही लिखेंगे तो अच्छा रहेगा ठीक है 1 day तो इन 1 days मतला कि एक दिन में कितना decrease हुआ तो आप 15 को 30 से डिवाइड करिए 15 बंजा 15 15 टूचा हाफ डिगरी जो वो एक दिन में कम हो रहा है तो 10 दिन में कितना होगा half multiply by 10 हो जाएगा ठीक है तो हाफ multiply by 10 करेंगे त 2 1 जा 2 5 2 जा 10 तो 5 डिगरी आगे ठीक है तो पांच डिगरी जल से temperature dropped in 10 days ठीक है इसको आप ठीक करें यापर नेक्स देक कुछी नेबर 6 आ याप लिगा है साइना पेस 75 100 as rent for 3 मन्त इसने बोला है कि तीन महिने का वो इतना देती है ठीक है तीन महिने का इतना देती है तो इ एक महिने का निकाल ले अभी हमने how much does he has to pay for a whole year तो अगर एक महिने का जो वो 2500 है तो पूरे साल का कितना होगा साल में होते है 12 months 12 से इसको multiply करेंगे या आपका answer आ जाएगा ठीक है आगे इसने बोला है कि if the rent पर है नमरी में से rent जोब से मरत है ठीक है तो देखे सबसे पहले 12 months का 12 से multiply किया 30,000 आ जाएगा 30,000 is the answer next question number 7 cost of 4 dozen bananas अब एक dozen जो वो कितना होता है वो आपको बतानों जो एक dozen में जो वो कितनी items होती है 12 होती है जैसे अगर आप बोलेंगे दुगान में जाकर case of में जाकर case of की पर से बोलेंगे कि हमें जो वो एक dozen बनाना चाहिए तो वो जो जो वो count करके 12 देगा क्योंकि एक dozen जो वो 12 के एकल होता है एक dozen 12 आइटम के एकल होता है तो इसने में पूछा कि 12 रुपीज में कितने बनाना आसकते हैं यह भी अच्छा कोशन है वैसे सबसे पहले तो आपको लिखना पड़ेगा 4 dozen बनाना कितना रहा है 60 रुपीज cost of 48 dozen 4 dozen का मतलब है 48 bananas ठीक है क्योंकि मैंने बता दिया 12 एक dozen में 12 तो 4 dozen में 12 में 4 48 side में लिखा भी है इसको भी आप side में लिखें तो 48 bananas की होगे 60 रुपीज अब एक dozen का जोब हमें निकालना पड़ेगा sorry एक रुपीज का हमें निकालना पड़ेगा अब इसने बोला कि 60 रुपीज में जोब कितने बराना आ रहे है 48 में अब एक रुपीज में कितना आएगा तो इसको डिवाइड करके आपका आजाएगा 4 अपान 5 आजाएगा ठीक है 4 अपान 5 फिप्त आजाएगा अब इसने बोला कि 12.5 में कितना होगा तो इसको मुल्टिप्लाइ करेंगे 12.50 से तो यहां पे जोब इसको काट करके जो आप पर्चेज कर सकूँ है 10.50 तो आप कांसर आजाएगा अगर आपको यह वाली केलिकुलेशन नहीं आ रही है सॉल्प करना तो आप जो वो लाइक लास में फिर से जो वो एक बार पूछ सकते हैं तो 7 को जिन दक आज अप कंप्लीट करिए ओके थैंक्यू एंड हैव नाइस आप सी